हम असम की घटनाओं पर भारती जनता पाटी असम की घटनाओं पर अतिधिक चिंतित है और दो दिन पहले किसी व्यक्ति के हत्या करने के पश्चात ये जो दंगा पूरी तरह से असम में फैल रहा है और विशेश करके कोकराजार, चिरांग और धुबरी जिला में जिस प्रकार का नर्संगार हो रहा है ये समाने नर्संगार नहीं है ये नर्संगार पूरी तरह से सांप्रदाइक है प्रकार प्रकारी ज्टा पार्थ ज्टा पाथ इसंगार में असमाझा असमाझा है गुबरी तरह से तरह से स्थादेश कोड़ चाहिए टार्संगार इस प्रकाराइक है has finally turned out into a major asana, loot and killings. And it's a full-fledged form of communal violence. फॉज बुलाली गई है। रेल यातयात भंग हो गया है। और नहीं सिर्फ मुसल्मान अल्ब संख्यकों के घर को जलाए गये हैं। बोडो के भी और कई हिंदूों के भी घर जलाए गये हैं। जो आकड़े मिल रहे हैं, जो सरकारी सूत्र के आकड़े हैं, वो इससे में लगबग एक लाग सत्तर हजार लोगों को लोगों की विस्थापन की सूचना है। लेकिन जो हमारी टीम गई है, जो पत्रकार और कारिकरता बता रहे हैं। ये संख्या लगबग पांच लाख लोगों तक पहुच रही है। अशच मतल安क जो ह सकते हुचना मेंना माAP स्थापन लग के सकते हैं, मες nei घ्मारी सूच्छी में में लोगो niceटों क। कि बएड़क हम लोगो तके में में लगव प्योबगरों के लगब wydaje ब हैं। कब लोगों म्नि 파ांटास। 32 लोगों की जान गई हैं, बहुतों के बारे में जानकारी नहीं है, इस में से पांच लोग की जान, पुलिस की गोली से हुई है, and the whole situation there is quite alarming, in fact, the concern is that the government seems to have completely failed on this front, there is a complete collapse of this government in Assam, और सिर्फ एक ही संप्रदाय कु मदद नहीं चाहिए, it is all the Bodo's, the Hindus, the Muslims, all need help at this point of time. There are camps which have Muslims, there are camps which have Bodo's, and all are under threat. Some say that there are hundred villages which have been affected, the other figures goes up to around five hundred, maybe more or less. Houses are being burnt, granaries are being raised, and the most shocking thing is, all while this was happening, the local police and the police stations had shut off. जहां तक सूचता है कुछ सौगाओं की बात कर रहे हैं, लेकिन जो अभी तक की सूचता है, उसमें 400 गाओं में ये दंगा पहल चुका है. और सबसे चिंता की बात है, जो प्राथमिक सुरक्षा जहां से मिलनी चाहिए थी, जो थाने, जो असम पुलीस के थाने थे, वो पहले दिन से ही बंद हो गए. वहां के अधिकारियों ने छुट्टी ले ली, वहां से निकल गए, वो खुद भाग चले. और जो असम की सरकार को त्वरित कारवाई करनी चाहिए थी. अडिशनल फोर्सेस भेजने चाहिए थे, अपने अफसरों को भेजने चाहिए थे. पुरी जानकारी होने के बाद भी कई घंटों तक सरकार अंजान बनी रही. और अभी भी जो स्थिती है, वहां के स्थानिय थाने जो पुरी स्थिती की जानकारी रखते हैं, उनसे अभी तक पुरी तरह से कारवाई नहीं कर पा रहे हैं. But the most unfortunate part is that during the crisis of this time, there are charges of partiality being done by the government. And I would not like to quote it further because the Bharatiya Janata Party does not believe in flaring things. We want a solution. The fact remains that the country knows and it has been concern being raised by the Bharatiya Janata Party again and again. And we have been talking about it passionately that the changing demographic profile of these states, of these districts have become alarming. It is not only in particular in these areas, but across all the border states and all the border districts, whether of Uttar Pradesh, whether of Bihar, whether of Assam. This problem is not isolated state problem. This problem cannot be dealt in isolation. The onus of this flaw is the policy statement of the union government. ये समस्या जो अभी इतने ज्वलन्त रूप से बोडो लैंड की छेत्र में दिख रही है, इसका आधार पुराना है. और जिस तरह से इन छेत्रों का demographic profile, जिस प्रकार से यहां के समाजिक, संख्या, धर्म और जीवनी का परिवर्तन हो रहा है, उसके कारण ये संख्या ना ही सिर्फ असम में उत्तरपदेश के सिमाओं पर और बिहार की सिमाओं पर, सिमाओं पर पुरीतर से दिख रहा है. भारती जन्ता पाटी ने इस संदर्ब में लगतार केंदर सरकार को अगाह किया है, और हम बार बार इस विशे को उठाते रह रहे हैं कि आने वाले दिनों में देश के लिए एक बड़ा समस्या बनने वाला है. लेकिन अभी हम इस विशे को क्योंकि वहां की स्थिती बहुत ही विस्फोटक है, हम इस पर कोई राजनितिक टिपनी फिलहाल नहीं करना चाहेंगे. We will not like to make any political statement on the failed policies of the central government as far as the changing demographic profile of the border states are concerned. We have been raising this issue. We have flagged this issue. And we have also forewarned the union government of the consequences of this issue. This infiltration and the changes of demographic profile. लेकिन इस पूरे परिस्थिति में हम एक सवाल जरूर पूछना चाहेंगे. और विशेश करके, we will have a question from the Congress, the so-called the secular Congress government. which keeps on raising issues of communal issues in other states. Do they have an answer to this communal violence which is taking in their regime under their very nose in the state of Assam? हम कॉंग्रेस जो अपने आपको गहर संप्रदाइक कहती है और दूसरे राज्जियों पर दूसरे लोगों पर उंगली उठाती है. असम के इस संप्रदाइक हंगामे में और इस असम के इस संप्रदाइक दंगों के बारे में, क्या देश के प्रदानमंत्री बताएंगे जो स्वें उस असम राज्जिस से प्रतनिदी हैं. भारती जनता पाटी सीधे तौर पर आज इस देश के पधानमंत्री से असम के इस संप्रदाइक दंगे पर सीधा सवाल करना चाहेगी कि क्या उस्तिती से उबरने के लिए क्या इस संप्रदाइक दंगे से जिसमें असम की सरकार की भूमिका प्रत्यक शुरूप से दिख रही ही है हम देश के प्रधानमंत्री से इस सवाल का सीधा उत्तर चाहेंगे